Hello everybody, welcome to mystic world 1111। आज ये आप लोगों के लिए एक और pick a card reading है और ये No Contact reading है। ये उन तमाम लोगों के लिए है जो इस वक्त अपने लव इंटरेस्ट के साथ बिल्कुल भी कांटेक्ट में नहीं है, लेस टू No Contact. अगर आप हैप्पीली एक रिलेशनशिप में हैं तो ये रीडिंग आपके लिए नहीं होगी। ये रीडिंग ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो कि इस वक्त बिल्कुल कांटेक्ट में नहीं है और वो जानना चाह रहे हैं कि उनकी लवर की ज़िंदगी में क्या चल रहा है, उनकी क्या एनर्जी है, वो क्या सोच रहे हैं उनके बारे में, और उनकी तरफ से मैसेजेस आपके लिए निकालेंगे कि अगर इस वक्त वो आपसे कुछ कहते तो वो क्या होता, क्या मैसेजेस हैं उनकी तरफ से आपके लिए। तो शुरू करने से पहले मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जितने लोगों ने मुझे सपोर्ट दिया, प्यार दिया और जितने भी लोगों ने सब्सक्राइब किया। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए भूलिएगा, लाइक कीजिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा। और जिन लोगों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है, आ, मैं इसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। इसके अलावा आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी इस चैनल को शेयर कीजिएगा ताकि हमें ग्रो करने में थोड़ी सी और मदद मिल जाए। इसके अलावा आप लोगों के जितने भी सजेशंस हैं और जितने भी लोगों ने रिक्वेस्ट की सिंगल्स के लिए वीडियो बनाने के हवाले से, जॉब एंड करियर के हवाले से और डिफरेंट इस तरह के जितने भी आप सब लोगों ने सजेशंस मुझे दिए हैं वो सब मैंने लिख लिए हैं। बस थोड़ा सा आप लोगों ने मेरा साथ और देना है, थोड़ा सा आपने और वेट करना है। मैं ज़रूर बनाऊंगी वन बाय वन करके। अब ये भी हाईली रिक्वेस्टेड था, No Contact मैं इससे पहले कर चुकी हूँ, लेकिन ये और एनर्जी चेक हम करते रहेंगे हर दो दिन के बाद, तो बीच में हम ऐड करते जाएंगे जो जो आप लोगों ने बातें मुझे कही हुई हैं सब मैंने लिखा हुआ है। तो फिर से मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जितने भी लोगों ने आ, मुझे सपोर्ट दी है, प्यार दिया है, कॉम्प्लीमेंट्स जितने भी लोग देते हैं, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। आ, इसके साथ साथ पर्सनल रीडिंग्स के बारे में पूछते हैं। पर्सनल रीडिंग्स मैं बिल्कुल नहीं करती हूँ। जब मैं करूँगी इन फ्यूचर तो मैं ज़रूर आप लोगों को बताऊँगी कि किस तरह से आप लोग पर्सनल रीडिंग्स ले सकते हैं। फिर इसके अलावा एक हीलिंग मैसेजेस की रीडिंग भी मैं करूँगी। कुछ लोगों ने ये भी मुझसे सवाल किया था कि किस तरह से हम हील हो सकते हैं, किस तरह से अपने चाक्रास को अलाइन किया जा सकता है, तो आ, किस तरह से आप हील कर सकते हैं, दुख दर्द किस तरह भुला सकते हैं, क्या करना चाहिए, अपने ऊपर फोकस कैसे करना है, ये सारी इन चीज़ों पर मैं वीडियो बनाऊंगी और बहुत जल्द मैं यूट्यूब पर लाइव भी आऊँगी। मैं आप लोगों को बता दूंगी मैंने किस दिन आना है, फिर आप लोग मुझे ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा अगर आपका दिल करे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तीन ऑप्शंस हैं आपके पास। सबसे पहला ऑप्शन हमारे पास एस ऑफ कप्स है। Ace of cups, unconditional love, fully emotional card है। बहुत अनकंडीशनल प्यार दिया है अगर आपने किसी को तो आप एस ऑफ कप्स सेलेक्ट कर लीजिएगा। लेकिन क्वेश्चन हमारा यही है, No Contact, क्या चल रहा है उनकी ज़िंदगी में, ठीक है। Option number two, We have ace of swords, clarity चाहिए आपको, एक्शन चाहिए बहुत ज़्यादा, और शायद आप लोगों को कम्युनिकेशन चाहिए। ऑब्वियसली हमारा आज क्वेश्चन ही ये है, No-Contact. तो अगर कोई क्लैरिटी आपको चाहिए सूरत हाल में तो आप एस ऑफ सोर्ड्स सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर हमारे पास एस ऑफ पेंटिकल्स है, कमिटमेंट का कार्ड है, डिवाइन कमिटमेंट, कमिटमेंट चाहिए अगर आपको, फिर कम्युनिकेशन तो आपको चाहिए ही है। तो अगर आपको एस ऑफ पेंटिकल्स पसंद है तो आप ये ले लीजिएगा, ये वाला सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो रिगार्डलेस मैंने जो भी सिचुएशंस अभी इन कार्ड्स के हवाले से आपको बताई हैं, आ, इनके अलावा जो भी एस आपको पसंद है आप वो सिलेक्ट कर लीजिएगा अपने लिए। टाइम स्टैम्प्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप स्किप करके अपने फेवरेट कार्ड पर अपना आंसर देख सकते हैं। और अगेन अगर ये तीनों आपका चूज़ करने का दिल करता है आप तीनों भी कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकता। इन तीनों में कोई ना कोई मैसेज आप लोगों के लिए हो। इसके अलावा बहुत से लोग मुझसे ये पूछते हैं कि अगर रीडिंग हमसे मैच हो रही है और साइंस हमारे नहीं तो क्या वो रीडिंग हमारी नहीं होगी? नो, ऐसा नहीं है। अगर रीडिंग आपसे मैच हो रही है तो वो रीडिंग आप ही की है, रिगार्डलेस ऑफ साइंस। अगर साइन आपसे मैच नहीं हो रहा इट्स कम्प्लीटली फाइन। अगर सिचुएशन बिल्कुल आपकी है तो फिर रीडिंग आप ही की है, तो आपने इस पर परेशान और कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना। जो चीज़ें आपसे मैच होती हैं वो आप रख लिया करें, जो नहीं होती उनको ज़बरदस्ती आपने अपने सिचुएशन में फ़िट नहीं करना। एंड अगेन जो मैं हमेशा कहती हूँ कि आपकी फ़ाइनल डेस्टिनेशन डिवाइन सोर्स को मालूम है, जो आपकी फाइनली ज़िंदगी में होना है वो डिवाइन सोर्स को पता है। यहाँ पर जितने भी कार्ड रीडर्स हैं, मैं हूँ, मैं सिर्फ आपको ये पॉसिबिलिटी बता सकती हूँ जो कार्ड्स में आती है। तो कोई अच्छी चीज़ आए तो मेरी हमेशा दुआ होती है कि आप लोगों के साथ वैसा ही अच्छा अच्छा हो, और अगर कुछ इसमें नेगेटिव आएगा आपने परेशान नहीं होना, आपने प्रे करते रहना है, अपने रिचुअल्स करते रहना है, मैनिफेस्ट आपकी डिज़ायर्स ज़रूर होंगी, बस आपने एक पॉजिटिव माइंडसेट रखना है। तो आई होप आप लोगों ने अब तक चूज़ कर लिया होगा, अगर नहीं तो आप पॉज भी कर सकते हैं वीडियो को। मैं स्टार्ट करूँगी ऑप्शन नंबर वन से। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन यानी कि एस ऑफ कप्स सेलेक्ट किया, ये आप लोगों की रीडिंग होगी। और सबसे पहला मैसेज हम यही ले लेते हैं आपकी तरफ से कि आप बहुत ज़्यादा अनकंडीशनली आपने उनसे प्यार किया है, ओवरफ्लोइंग इमोशंस हैं यहाँ पर, और ये बड़ा डिवाइन लव है। आपकी तरफ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत दी गई है। उन्होंने क्या किया है, क्या हो रहा है, क्या चल रहा है उनकी एनर्जी में, ये अब हम जानने की कोशिश करेंगे। उनका स्टार साइन क्या हो सकता है ये भी जानने की कोशिश करेंगे। और ये मैसेजेस जो कि मैंने खुद क्रिएट किए थे ये हम लास्ट में इस रीडिंग के इसके अंदर ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास नाइट ऑफ सोर्ड्स है, फिर हमारे पास टेन ऑफ पेंटिकल्स है, फिर हमारे पास सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है, फिर हमारे पास पेज ऑफ सोर्ड्स है, आई होप आप लोगों को ये सारे कार्ड्स नज़र आ रहे होंगे। फिर हमारे पास द सन कार्ड है, फिर हमारे पास द फूल है, फिर हमारे पास page of cups and then eight of swords. तो यहाँ पर स्टार साइंस की बात कर लेते हैं। सबसे पहले मुझे यहाँ पर एयर, अर्थ बहुत ज़्यादा, बल्कि जी मुझे एयर में लिब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस, अर्थ में टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, तो ये स्टार साइंस मुझे यहाँ नज़र आ रहे हैं। अगर इनमें से कोई आपका या उनका है तो इट मीन्स कि ये आप ही की रीडिंग है। और ब्लॉक भी मुझे नज़र आ रहा है कुछ लोगों को किया हुआ है, लेकिन अनब्लॉक कर देंगे बहुत जल्द। क्वेश्चन हमारा फोकस यही रहेगा कि क्या चल रहा है उनकी ज़िंदगी में, आपसे मुतालिक क्या सोच रहे हैं, क्या करेंगे आपके लिए, उनकी तरफ से आपके लिए मैसेजेस भी शामिल करेंगे। तो ये No-Contact reading है, बिल्कुल आप लोगों का कॉन्टैक्ट नहीं है, no less to no contact के लिए है ये वीडियो। तो नाइट ऑफ सोर्ड्स, मुझे लगता है कि वो उस सूरत हाल में क्लैरिटी लाना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, लेकिन इससे पहले उन्होंने आपको बहुत बातें सुनाई हैं, आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है, आ, कुछ बहुत पेनफुल आप दोनों के दरमियान हुआ। फिर हमारे पास टेन ऑफ पेंटिकल्स है, उनकी फैमिली की वजह से हो सकता है, लेकिन इस टेन ऑफ पेंटिकल्स से मुझे ये लग रहा है कि फैमिली बनाने के बारे में सोच रहे हैं। Then we have six of pentacles, equal balance of give and take, जितना आपने इस रिलेशनशिप में एफर्ट पुट की है वो भी करना चाहते हैं इक्वली उतना ही। फिर हमारे पास पेज ऑफ सोर्ड्स है, क्लैरिटी लेकर आना चाहते हैं। The sun, transformation, the fool, fresh new start, page of cups, love offer, apology offer. लेकिन फिर हमारे पास जब हम मज़ीद एक्शन के बारे में सोच रहे हैं या पूछ रहे हैं इनकी, तो हमारे पास एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है जो कि एक स्टक एनर्जी है। तो मुझे बहुत ज़्यादा एक्शन ओरिएंटेड नहीं नज़र आ रहे ये, ठीक है। क्लैरिटी बिल्कुल लाना चाहते हैं, आपसे बात करने का भी इनका दिल कर रहा है, आपको मिस भी कर रहे हैं, आ, और मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि बहुत स्टक महसूस करते हैं जब आपको क्लैरिटी देने की बात आती है, ठीक है। कमिटमेंट भी आपको देना चाहते हैं, आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं। इनकी फैमिली की वजह से मुझे कुछ लग रहा है कि आप लोगों के दरमियान कुछ हुआ है, जिस वजह से आप लोग आजकल कांटेक्ट में नहीं हैं। लेकिन ये श्योरली मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आप लोगों का कांटेक्ट हो जाएगा। आजकल वो बहुत ज़्यादा फैमिली बनाने का सोच रहे हैं, उनको भी अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा क्लैरिटी चाहिए, कुछ चीज़ें उनकी जो कि अनक्लियर थीं चाहे वो फाइनेंशियल मैटर्स थे या रिलेशनशिप्स थे, वो चीज़ें थोड़ा सा क्लियर हो रही हैं उनकी ज़िंदगी में। आ, आपको लेकर भी वो क्लैरिटी चाहते हैं और यहाँ पर द सन कार्ड है। यहाँ पर ओवरऑल मुझे एक बहुत पॉजिटिव और ख़ूबसूरत वाइब आ रही है और मुझे लग रहा है कि जिन लोगों ने भी option number one ace of cup select किया, आप लोगों के लिए अबंडेंस आ रही है। आप लोगों के अपने लिए भी बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल अबंडेंस भी आ रही है और फैमिली मैटर्स में भी अबंडेंस आ रही है। आप लोगों की सुलह भी मुझे नज़र आ रही है, बहुत जल्दी हो जाएगी। वो आपको अगर उन्होंने ब्लॉक किया हुआ है तो आपको अनब्लॉक भी बहुत जल्दी कर देंगे, आप लोगों की बिल्कुल सुलह हो जाएगी। तो सिक्स नंबर आप लोगों के लिए कोई सिग्निफिकेंस रख सकता है, यहाँ पर सिक्स है, वन भी रख सकता है, एट भी रख सकता है। हो सकता है आपको एट बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा हो, सिक्स बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा हो। तो ये अबंडेंस के बड़े खूबसूरत नंबर्स हैं ये सारे। सिंक्रोनिसिटीज़ आप लोगों को नज़र आ रही होंगी, हो सकता है ये आपके सोलमेट हों, ट्विन फ्लेम हो। मुझे अच्छी एनर्जी नज़र आ रही है ओवरऑल इस रीडिंग में। तो वो आजकल क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं सूरत हाल में, उनकी एनर्जी मुझे ये नज़र आ रही है, कुछ फ्रेश, उनके अंदर एक फ्रेश एनर्जी आई है, वो बहुत ज़्यादा फ्रेश महसूस कर रहे हैं। द फूल एनर्जी, बिल्कुल वो इस रिलेशनशिप के लिए रिस्क लेने के लिए तैयार हो चुके हैं, क्योंकि आपने देखा है कि फूल, द फूल कार्ड जो है ये बिल्कुल टेन ऑफ पेंटिकल्स के नीचे है। तो जब वो सोच रहे हैं फैमिली बनाने के बारे में, तो वो ये चाह रहे हैं कि वो बिल्कुल रिस्क लें, आपके साथ रिस्क लें और इस रिलेशनशिप में ज़रूर जाएं। उनकी फैमिली वाले हो सकता है उन्हें रोक रहे हों, बीच में बहुत ज़्यादा उन्हें पुश कर रहे हों, लेकिन वो आपसे फैमिली बनाना चाह रहे हैं, बिल्कुल रिस्क लेना चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, फाइनेंशियल मैटर्स में भी रिस्क लेना चाह रहे हैं, आपके साथ भी ये रिलेशनशिप दोबारा से एक फ्रेश एनर्जी के साथ स्टार्ट करना चाह रहे हैं। वो भी ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, आप भी ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं। With a page of cups apology भी आती हुई नज़र आ रही है, आपको अनब्लॉक भी कर देंगे अगर ब्लॉक किया हुआ है, क्योंकि मुझे कुछ लोगों के लिए यहाँ पर नज़र आया कि उन्होंने आपको ब्लॉक भी किया है, सिर्फ No-Contact नहीं बल्कि ब्लॉक भी किया हुआ है कुछ लोगों को, तो वो आपको बड़ी जल्दी अनब्लॉक भी कर देंगे। आठ दिन में हो सकता है, आठ हफ्तों में हो सकता है, आठ महीनों में हो सकता है, इस मंथ में भी हो सकता है, क्योंकि ये अगस्त एट्थ मंथ चल रहा है, तो एट हो सकता है सिग्निफिकेंट हो आप लोगों के लिए, सिक्स भी सिग्निफिकेंस रख सकता है आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए। तो जिस तरह से आप लोगों से रेजोनेट हो आप लोग वैसे ले लीजिएगा। फिर यहाँ पर थोड़ा स्टक एनर्जी नज़र आ रही है जो कि एट ऑफ सोर्ड्स की है, लेकिन हमेशा अगर आप मेरी रीडिंग्स देखते रहते हैं तो जब एट ऑफ सोर्ड्स आता है तो मुझे ये होप का कार्ड भी लगता है, क्योंकि इसमें होप है, बिल्कुल स्टक नहीं है एक इंसान, उनको महसूस अपने दिमाग में ऐसा हो रहा है कि वो शायद आगे बढ़ नहीं सकते या स्टक हैं किसी मामले पर आकर, लेकिन चूंकि पाँव खुले हैं इस सिचुएशन से निकला जा सकता है। होप यहाँ पर बिल्कुल है, बिल्कुल है। पेज ऑफ सोर्ड्स के नीचे ही हमारे पास एट ऑफ सोर्ड्स है, तो वो क्लैरिटी जब उन वो सोचते हैं कि क्लैरिटी उन्होंने आपको देनी है, अपनी ज़िंदगी में भी उन्होंने चाहिए है, तो क्लैरिटी के कुछ मामलात हैं जिनमें उन्हें स्टक महसूस हो रहा है, लेकिन यहाँ पर होप है, बिल्कुल है। और ये एनर्जी जो उनकी स्टक है इस वक्त, इस एनर्जी में से वो बाहर निकल आएंगे।
तो आजकल वो ख़ास तौर पर फैमिली के साथ भी टाइम गुजार रहे हैं और अपनी फैमिली बनाने का भी सोच रहे हैं, आपके साथ रिस्क लेना चाह रहे हैं, आपके साथ इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। चैरिटी भी हो सकता है कुछ लोग कर रहे हों, हो सकता है और भी इस तरह की बहुत सी चीज़ें। फिर फाइनेंशियल मामलात में भी बहुत ज़्यादा काम करें, लेकिन मुझे इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा फ्रेश नज़र आ रही है, बहुत ज़्यादा अपलिफ्ट हुई है इनकी एनर्जी। रिसेंटली कुछ हुआ है इनकी ज़िंदगी में, बड़ा अच्छा, बड़ा कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे हैं आजकल। लेकिन आपने देखा कि यहाँ पर फायर एनर्जी नहीं है, ठीक है। द सन के लिए शायद हम थोड़ा सा ले सकते हैं, लेकिन नो, मेरे लिहाज से यहाँ पर फायर एनर्जी नहीं, जो कि एक्शन की थोड़ी सी कमी है, वॉन्ड्स नहीं है यहाँ पर। लेकिन एक्शन होगा क्योंकि हमारे पास देखिए पेंटिकल्स की एनर्जी है, फिर हमारे साथ हमारे पास यहाँ पर एसेस हैं, सॉरी सोर्ड्स हैं हमारे पास, जो कि एयर एनर्जी है। तो एयर अर्थ का एक अच्छा मिक्सचर है ये। अ, अगर नहीं भी है एयर और अर्थ, अगर एनर्जी उनसे मैच हो रही है तो ये ज़बरदस्त बात है। तो मुझे नज़र आ रहा है कि स्टेबिलिटी आपको देना चाह रहे हैं, आपको लव ऑफ़र दोबारा से रिन्यू होगा, ठीक है, आप लोगों का लव। और मुझे कुछ लोगों के लिए ये भी नज़र आ रहा है कि ये न्यू लव हो सकता है, कुछ लोगों के लिए ये न्यू लव हो सकता है। अगर आपके ये क्रश हैं तो मुझे लगता है कि ये मूव फॉरवर्ड करेंगे, अपने जज्बात का इजहार करेंगे, अपने मोहब्बत का आपसे इजहार कर देंगे अगर इन्होंने नहीं किया है। अच्छा, इनकी तरफ से आपके लिए मैसेज निकाल लेते हैं। I can still feel you, वो आपसे कह रहे हैं कि वो आपको अभी भी फील कर सकते हैं। I am stuck right now, oh my god. अब आप ये देखिए कि यहाँ पर हमारे पास एट ऑफ सोर्ड्स आया जो कि स्टक एनर्जी है, फिर हमारे पास ये आ गया I am stuck right now. अब मज़े की बात इसमें ये है कि हमारे पास टेन ऑफ पेंटिकल्स भी आ गया एंड टेन इस कार्ड में जो कि मैंने खुद क्रिएट किया था, तो टेन भी आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। आई फील अलोन, बिल्कुल आप लोगों की बातचीत नहीं चल रही, उन्हें अलोन फील हो रहा है क्योंकि शायद आप लोग बड़ी अच्छी आप लोगों की कम्युनिकेशन रही होगी, टेक्स्ट मैसेजेस, पिक्चर्स एक दूसरे को सेंड करना, वीडियो कॉल पे बात या इस तरह की चीज़ें, तो वो सारी चीज़ें मिस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा आपको। अगर ब्लॉक किया हुआ है बहुत जल्दी अनब्लॉक कर देंगे। अगर क्रश हैं तो आपके आपकी एनर्जी उन्हें पसंद है, आपके साथ जो उन्होंने टाइम स्पेंड किया है, अगर वर्क प्लेस पर थे या अगर जहां आप पढ़ने जाते हैं वहाँ पर आपके साथ थे, तो जो भी एनर्जी आप लोगों ने शेयर की है वो बिल्कुल उसको मिस कर रहे हैं और बिल्कुल मूव फॉरवर्ड करेंगे। मुझे नज़र आ रहा है आप लोगों की बातचीत नहीं चल रही, लेकिन कम्युनिकेशन स्टार्ट होने वाली है, क्लैरिटी बिल्कुल आ रही है, द सन है, बहुत खूबसूरत एनर्जी है, वार्मथ महसूस करेंगे, ठीक है, मोहब्बत का इजहार आ रहा है। बहुत ही मुझे ओवरऑल ये रीडिंग खूबसूरत नज़र आई है। वो बिल्कुल आपको फील कर सकते हैं, आपको बिल्कुल फील कर सकते हैं, बिल्कुल वो रेडी हैं to take this leap of faith with you, to dive into this situation with you.
बिल्कुल वो रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, नो मैटर what, आपके साथ आगे बिल्कुल मूव फॉरवर्ड करना चाह रहे हैं। बिल्कुल बहुत खूबसूरत एनर्जी है। तो वो अकेला महसूस कर रहे हैं, अगर आप चाहें तो आप उनसे कांटेक्ट कर लीजिए, आपको रिप्लाई आ जाएगा, लेकिन it's totally up to you. जो मुझे नज़र आ रहा है इस रीडिंग में मैं वो आपको बता रही हूँ। ऑब्वियसली आपकी ज़िंदगी है, जैसे आपने करना है आप कर लीजिएगा। uh, लेकिन वो स्टक हैं इस वक्त, कुछ चल रहा है ज़िंदगी में जिसकी वजह से स्टक हैं। और फिर दूसरा ये कि जब मैंने आपको पहले बताया कि क्लैरिटी की या क्लैरिफिकेशन की बात आती है, हो सकता है थोड़ा सा डिफ़िकल्ट महसूस करते हों, ज़्यादा एक्सप्रेसिव ना हो, इस वजह से भी स्टक महसूस कर रहे हो कि मैं किस तरह से उनसे बात करूँगी या करूँगा या किस तरह से एक्सप्लेन चीज़ों को किया जाएगा। तो ये थोड़ी सी स्टक एनर्जी उनकी हो सकती है, लेकिन मुझे बहुत पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं, बहुत जल्द आप लोगों का राब्ता हो जाएगा। उनकी ज़िंदगी में आजकल यही चल रहा है कि वो आपसे राब्ता करें, आपसे बात करें, आपसे फैमिली भी बनाना चाहते हैं। और ये भी सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि किसी और के साथ नहीं है रिलेशनशिप में, उनका फैमिली का इन्फ्लुएंस मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है उनकी ज़िंदगी में, आ, लेकिन आपके साथ वो रिस्क लेने के लिए बिल्कुल रेडी लग रहे हैं मुझे। तो आप लोग खुश हो जाइए क्योंकि यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है कि बहुत जल्द आपके पास आएंगे और जो भी ये स्टक एनर्जी है ये ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि आपने देखा हमारे पास कितने खूबसूरत कार्ड्स यहाँ पर हैं, बड़े प्रॉमिसिंग एनर्जी है, बड़ी स्टेबल एनर्जी है। जब ये आपसे कमिटमेंट करेंगे तो फुली इन होंगे रिलेशनशिप में। तो ये आप लोगों की रीडिंग थी, बहुत खूबसूरत थी। अगर कुछ रेजोनेट किया है आप लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। और अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि एस ऑफ सोर्ड्स सिलेक्ट किया, ये आप लोगों की रीडिंग है। पहला कार्ड मैं यही ले लेती हूँ कि आप लोगों को क्लैरिटी चाहिए अपनी लाइफ में भी और इस शख्स से भी आपको क्लैरिटी चाहिए, उनकी तरफ से मैसेजेस आखिर में रीडिंग कर लेंगे हम। उनका क्या स्टार साइन हो सकता है, उनकी एनर्जी, जो भी मुझे इसमें नज़र आएगा मैं आपको बता दूंगी। हमारे पास फायर बहुत ज़्यादा है, वेरी कंट्रोलिंग, टॉरस भी आ गया इसमें, लियो भी आ गया, थोड़ा सा अर्थ भी आ गया। ऑल राइट, हमारे पास the emperor and the empress, beautiful energy. हो सकता है आप लोग ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में हैं, शादी भी हो चुकी है बहुत से लोगों की, मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। आ, हो सकता है आप प्रेग्नेंट हों, अगर आप लड़के हैं और लड़की के लिए देख रहे हैं, हो सकता है वो प्रेग्नेंट हों या मदर हों। आप में से कोई सिंगल मदर भी हो सकती हैं और सिंगल फादर हो सकते हैं। कुछ भी ऐसा मुझे नज़र आया, मैंने आपको बता दिया। सबसे पहले तो फायर साइन मुझे यहाँ नज़र आ रहा है, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn.
जी, मुझे ये स्टार साइंस यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, अर्थ एंड फायर, ठीक है। इनमें से कोई भी आपका या उनका है तो ये कंफर्मेशन हो जाएगी कि आपकी रीडिंग है, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ साइंस अगर ये एनर्जी आपसे मैच होगी तो इट मीन्स कि ये आपकी रीडिंग है। अब मुझे यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मैच्योर एनर्जी नज़र आ रही है। जिनसे भी मुतालिक आप पूछना चाह रहे हैं, लड़का है या लड़की, मैच्योर है, बिल्कुल इमेच्योर नहीं है, एक्शन ओरिएंटेड है, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच है, बड़े ही सख्त मिजाज हो सकते हैं, बड़ा ही गुस्सा आता है इन्हें, बड़े असूलों के पक्के नज़र आ रहे हैं मुझे। अब ये पूरी एनर्जी आपकी भी हो सकती है, लेकिन चूंकि हम उनके बारे में पूछना चाह रहे हैं, No-Contact, बिल्कुल इनसे आपका कोई कॉन्टैक्ट नहीं है। आ, लेकिन मुझे बहुत से लोगों के लिए नज़र आ रहा है कि थोड़ा सा कॉन्टैक्ट है, तो ये video less to no contact की है। तो अगर आप ऑलरेडी एक अच्छे रिलेशनशिप में हैं तो ये आपकी वीडियो नहीं है। तो ये सारा कुछ मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो हम बात करते हैं हमारी इस रीडिंग पर। With ace of wands, action बहुत ज़्यादा लेना चाह रहे हैं, आपसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं, लेकिन जब वो कम्युनिकेट के बारे में सोचते हैं उन्हें बड़ा बर्डन महसूस हो रहा है, उन्हें बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ चाहिए है। है तो वैसे ये बहुत पावरफुल इंसान, लेकिन आई डोंट नो वाई कि जब बात आती है आपकी थोड़ा सा बर्डन महसूस करते हैं, क्योंकि इनकी टक्कर में द एम्प्रेस है। दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग। और बड़े मज़े की बात है कि इस एम्परर के लिए द बेस्ट इज़ एम्प्रेस, और वो आप हैं। और ये बिल्कुल एम्प्रेस की एनर्जी एक मेल की भी हो सकती है, बिल्कुल जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। तो ये जिस तरह के ज़बरदस्त, बड़े ऑर्गेनाइज्ड और बड़े ही असूल पसंद जैसे कि ये एम्परर हैं, थोड़े से कंट्रोलिंग भी हैं, इनको अपनी मर्ज़ी की चीज़ें चाहिए होती हैं, अपनी मर्ज़ी से इन्होंने हर चीज़ करनी होती है। तो इनके सामने दी एम्प्रेस हैं जो कि क्वीन है, जो कि बहुत ही खूबसूरत है, जिसमें चारों क्वींस की क्वालिटीज़ हैं, जो कि ग्राउंडेड भी है, जो कि स्टेबल भी है, जो कि लविंग भी है, जो कि नर्चरिंग भी है, जो कि ऑर्गेनाइजर भी है। हर तरह की एक खूबसूरती, एक पूरा पैकेज है ये दी एम्प्रेस, ठीक है। तो इस एम्परर के सामने टक्कर पे, एम्परर के सामने दी एम्प्रेस है, ठीक है। तो आप दोनों का जो कम्बिनेशन है बड़ा ही ज़बरदस्त है, लेकिन आप बिल्कुल इस एम्परर के मुताबिक हैं, आप बिल्कुल इनको समझते भी हैं, आप लोगों की केमिस्ट्री बड़ी अच्छी होगी, आप लोग एक दूसरे को बड़ा ही ज़बरदस्त, यानी कि ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि एक दूसरे की खामोशी से एक दूसरे को जान लेने वाले के दिल में क्या चल रहा है। बड़ा अच्छा एक कम्बिनेशन है आप लोगों का, बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी मुझे यहाँ पे मिल रही है। थोड़े से थोड़े से बर्डनड हैं, कुछ चल रहा है उनकी ज़िंदगी में और बिल्कुल आपसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं। कुछ चीज़ें हैं जिन पर उन्होंने डिसीजन लेना है और वो ले लेंगे, वो इस एम्प्रेस को सिलेक्ट करेंगे, बिल्कुल इस एम्प्रेस को सिलेक्ट करेंगे। स्ट्रेंथ चाहिए उन्हें थोड़ी सी, वो अपने गुस्से को भी टेम करने की कोशिश कर रहे हैं और इस वक्त बहुत कोशिश कर रहे हैं कि थोड़ी सी ग्रैब कर लें, थोड़ी सी एनर्जी अपने अंदर वो इकट्ठी कर लें, गैदर कर लें, ताकि वो आपकी तरफ आ सकें। फिर हमारे पास है जी द हैंग्ड मैन।
जो कि एक स्पिरिचुअल कार्ड है मेरी नज़र में। It's a pause for a new perspective. तो स्टॉप है, सिचुएशन आप लोगों की थोड़ी सी रुकी हुई है, लेकिन इस वक्त वो आप लोगों के कनेक्शन को बहुत ही स्पिरिचुअल लेवल पर देख रहे हैं और जितना आप लोगों का कनेक्शन स्पेशल है मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है, वो उसको देख रहे हैं एक नए अंदाज में। वो जब आप लोगों की अलहदगी हुई या जो भी आप लोगों की खामोशी इस वक्त चल रही है, No-Contact में हैं आप लोग, तो वो इस वक्त ये उनका वक्त है ये सोचने का, ये रियलाइज़ करने का, ये पर्सपेक्टिव गेन करने का कि आप लोगों का जो एक रिलेशनशिप है वो कितना स्पेशल है, कितना डिफरेंट है। वो ये चीज़ें रियलाइज़ कर रहे हैं इस टाइम में, डिवाइन से बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो रहे हैं, अ, क्योंकि इससे पहले हो सकता है कि थोड़े से थ्री डी भी हों, क्योंकि गुस्से वाले बहुत ज़्यादा हैं, थोड़े से थ्री डी सेल्फ से आकर बात करते हैं, थोड़े से प्रैक्टिकल अप्रोच है बहुत ज़्यादा। तो जब इंसान कुछ एक्स्ट्रा प्रैक्टिकल थ्री डी हो जाता है तो वो स्पिरिचुअल, अ, चीज़ों के बारे में इतना नहीं सोचता है, इसको फैंटेसी कहता है। तो बहुत से ऐसे लोग आपने देखे होंगे कि जो थोड़ा थ्री डी में होते हैं, अ, वो स्पिरिचुअलिटी को या मैनिफेस्टेशंस को या मेडिटेशन को फैंटेसी समझते हैं। खैर ये एक अलग टॉपिक है। तो ये थोड़े से मुझे इस तरह के नज़र आए, लेकिन अब इनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी होगी और चल रही है इस दौरान। जितने अरसे आप लोगों की खामोशी रही, ये बड़ी ब्लेसिंग है आप लोगों के लिए कि ये, अ, एक नए अंदाज में आप लोगों के रिलेशनशिप को देखना शुरू हो जाएंगे। आप पर गिव अप नहीं करना चाहते। थोड़ी सी इनकी एनर्जी मुझे ज़िद्दी भी नज़र आ रही है। इनकी ज़िंदगी में कोई ज़मीन के मामलात हो सकते हैं, पैसों के लेन देन हो सकता है, कुछ चल रहा है, कुछ भी ऐसा विरासत का मसला भी कोई हो सकता है जिससे ये इस वक्त गुज़र रहे हैं। फैमिली मैटर्स, कुछ बड़े संगीन फैमिली मैटर्स जो होते हैं, जो ज़रा मुश्किल होते हैं, कुछ उस तरह के मैटर्स में से ये गुज़र रहे हैं। आ, लेकिन ये अपनी एम्प्रेस पर गिव अप नहीं करना चाहते क्योंकि इन्हें पता है कि ये एम्प्रेस बहुत डिफरेंट है, बहुत खूबसूरत है, ये एक पूरा पैकेज है और सदियों में जाके कोई एक ऐसा कनेक्शन इंसान का बनता है। इस एम्प्रेस के साथ साथ इस एम्परर का एक ऐसा रिलेशन है जो हर किसी के साथ नहीं हो सकता। जिस तरह वो आपके साथ कनेक्ट हुए हैं, दोबारा इस तरह से उनकी ज़िंदगी में कोई इंसान आना जो उन्हें हर लेवल पर समझे, ये एक मुश्किल चीज़ होगी और वो इसको रियलाइज़ कर रहे हैं वक्त के साथ साथ। कम्युनिकेट भी आपसे बहुत जल्द करेंगे, स्ट्रेंथ गैदर कर रहे हैं, थोड़ा सा बर्डन है लेकिन वो सोच रहे हैं बहुत ज़्यादा, डिसीजन फिर ले लेंगे, आप पर गिव अप नहीं करेंगे और आपके पास आएंगे। कितनी खूबसूरत रीडिंग है। अगर आप चाहें तो पहली रीडिंग भी देख सकते हैं, इससे थोड़ी सी सिमिलर थी उनकी तरफ से आपके लिए message. I saw you in my dream last night. Okay, ये आप भी हो सकते हैं, वो भी हो सकते हैं। वो भी आपसे ही कह रहे हैं कि उन्होंने आपको लास्ट नाइट, आप उनके ख्वाब में आए और शायद आपके भी ख्वाब में आते हों, क्योंकि आप लोग कनेक्टेड हैं, आपका रिलेशनशिप बड़ा स्पिरिचुअल है, बड़ा ही ज़्यादा डीप है, तो आप लोग टेलीपैथिकली भी एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे। Your beauty still moves me. Okay, बिल्कुल, ये एम्प्रेस बहुत खूबसूरत है, उनके दिलो दिमाग पे हमेशा रहती हैं, पैशनेट आपके बारे में हैं वो, बिल्कुल हैं, बहुत ज़्यादा हैं।
You are so kind to me. आप उनके साथ बहुत काइंड रहे, बहुत आपने मोहब्बत दी, बहुत प्यार दिया। वो ये सारी चीज़ें सोच रहे हैं आजकल, आपसे ये सब कुछ कहना चाहते हैं, क्योंकि आप लोगों का कांटेक्ट नहीं है, नहीं आप लोगों की बातचीत चल रही, तो वो ये सब कुछ आपसे कहना चाहते हैं कि वो आप उनसे कितने काइंड रहे, आप उन, आपने उनको कितनी मोहब्बत दी, कितना प्यार दिया, आप कितने खूबसूरत हैं, आपकी ब्यूटी उन्हें अभी भी हिलाती है। आपको देखकर उनका पैशन रिन्यू हो जाता है, बहुत ही उन्हें अच्छा महसूस होता है आपको देखकर। आपकी पिक्चर्स भी होंगे उनके पास, शायद उसमें देखते हों, सा-, शायद बहुत से लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है सोशल मीडिया पर आपको स्टॉक कर रहे होंगे, आपको देख रहे होंगे, आपका अगर कोई भी सोशल मीडिया पर कोई अकाउंट है उसमें देख रहे होंगे आपकी एक्टिविटीज़। तो आपसे ये कह रहे हैं कि उन्होंने आपको अपने ख्वाब में देखा। और हमारे पास द हैंग्ड मैन है जो कि बड़ा ही स्पिरिचुअल कार्ड है, जैसा कि मैं पहले ऑलरेडी इस पर काफ़ी बात कर चुकी हूँ। तो बिल्कुल ख्वाब में उन्होंने आपको देखा और ये सारी चीज़ें वो आपसे इस वक्त कहना चाहते हैं। ये उनकी तरफ से आपके लिए मैसेजेस थे। तो बिल्कुल कम्युनिकेशन आप लोगों की आ रही है। अगर आप लोग परेशान थे, बर्डन महसूस कर रहे थे, आपको कम्युनिकेशन चाहिए, बिल्कुल कम्युनिकेशन आ रही है, वो डिसीजन भी ले लेंगे और बिल्कुल इस एम्प्रेस को उन्होंने सेलेक्ट करना है। ये बहुत खूबसूरत एनर्जी है एम्प्रेस की और स्ट्रेंथ गैदर करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि अब इस इनर अपनी जो एनर्जी है इनकी, जो कि थोड़ी सी गुस्से वाली है, जो थोड़ी सी थ्री डी है, थोड़ी सी कंट्रोलिंग है, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चीज़ें करते हैं, तो इस एनर्जी को वो थोड़ा सा बैलेंस करने की आजकल कोशिश कर रहे हैं। आप पर बिल्कुल गिव अप नहीं करना चाह रहे, बड़े पॉजेसिव हैं आपके बारे में। आ, ये तो मैं आपको बताना ही भूल गई, बहुत ज़्यादा आपके बारे में पॉजेसिव हैं, आपको पोजेस करना चाहते हैं, not in a bad sense, खूबसूरत अंदाज में, फैमिली बनाने के अंदाज में। लेकिन अभी मुझे यहाँ पर फैमिली का कोई कार्ड नज़र नहीं आ रहा। आपसे बात ज़रूर करना चाहते हैं, रिलेशनशिप को दोबारा से ट्रैक पर लेकर आना चाहते हैं, जो काफ़ी अरसे से रुका हुआ था जब से भी आप लोगों का कांटेक्ट बंद हुआ। बिल्कुल आपसे प्यार है, हर चीज़ है और आपके लिए स्ट्रगल भी इन्होंने की है, मुझे ये भी नज़र आ रहा है। ये कोई ऐसा इंसान है जिन्होंने आपके लिए भी स्ट्रगल की है, ऑल आउट गए हैं आपके लिए, अगर नहीं गए तो जाएंगे ऑल आउट, और आप भी इनके लिए ऑल आउट गए हैं। आपने भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में बर्दाश्त की हैं इनके लिए। तो मुझे लग रहा है कि बड़ा बैलेंस्ड जा रहा है, बड़ी ज़बरदस्त केमिस्ट्री है आप लोगों की, मुझे बहुत अच्छी ये एनर्जी लग रही है। बहुत ज़बरदस्त मैच्योर हैं आप लोग। आप लोग बच्चों की तरह नहीं लड़ते, बच्चों वाली बातों पर नहीं लड़ते। कुछ कुछ हुआ है, सीरियस हुआ है जिससे आपका कांटेक्ट ख़त्म हुआ है, लेकिन मुझे लग रहा है कि आप लोगों की बड़े ही अच्छे अंदाज में दोबारा से सुलह हो जाएगी। और आप लोगों की लड़ाई भी कोई बच्चों वाले अंदाज में, यानी जैसे मैंने पहले कहा वैसे नहीं, इमेच्योर अंदाज में नहीं हुई होगी, बड़ी सीरियस सोफिस्टिकेटेड अंदाज की जो एक लड़ाई होती है जिसमें आप बहुत ही ज़्यादा, जिसे कह लें कि एक रिस्पेक्टेबल वे में आप एक दूसरे को अपनी बात कन्वे करते हैं, उस तरह की आप लोगों की कोई लड़ाई हुई है या जो भी हुआ, जिस भी वजह से आप लोगों की बातचीत ख़त्म हुई है, तो उसी तरह से बड़े स्लाइट, बड़े सटल वे में आप लोगों की दोबारा बातचीत शुरू हो जाएगी। कोई एक आप में से पहले कर देगा मैसेज या कॉल तो दूसरा उठा लेगा और फिर हेलो हाय ये वो सब बातें शुरू हो जाएंगी, चीज़ें दोबारा से ट्रैक पर आ जाएंगी। मुझे ये लग रहा है बहुत से लोगों के लिए। And for others of you मुझे लगता है थोड़ा सा आप टाइम इन्हें देंगे तो ये ख़ुद भी आ जाएंगे। तो बड़ी खूबसूरत और ज़बरदस्त एनर्जी मुझे नज़र आई है विद एस ऑफ सोर्ड्स। बिल्कुल क्लैरिटी भी आ रही है आपकी सिचुएशन में विद एस ऑफ वॉन्ड्स। बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन आ रही है, बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन आ रही है। हो सकता है आपको बहुत जल्द कॉल कर देंगे, मैसेज कर देंगे, ईमेल जो भी, तो बड़ी जल्दी आपसे दोबारा राब्ता होगा क्योंकि वो इस एम्प्रेस से दूर नहीं जा सकते। दी एम्परर को अगर कोई संभाल सकता है तो वो दी एम्प्रेस है, ठीक है, जो बड़े एक बैलेंस्ड अंदाज में उनके साथ चल सकती है, क्योंकि एम्परर का मिजाज जो है वो बड़ा ही हाई लेवल का होता है। उनके लेवल पे पहुंचना बड़ा मुश्किल होता है, जो वो, जो उनकी एक्सपेक्टेशंस हैं उन्हें मीट करना बड़ा मुश्किल होता है। और इस दी एम्प्रेस में जो कि मेरा व्यूअर हैं, इनके अंदर वो सारी क्वालिटीज़, आपके अंदर वो सारी क्वालिटीज़ हैं जो कि एम्परर की एक्सपेक्टेशंस को मीट कर सकती हैं। तो बड़ी खूबसूरत एनर्जी है आपकी भी। आप कोई आम इंसान नहीं हैं, आप भी बहुत पावरफुल हैं। अगर इस एम्परर ने आपको टफ टाइम दिया है, आपकी एनर्जी भी बहुत ज़बरदस्त है, बड़ी हाई है। और फिर आपकी इसलिए भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है क्योंकि आप स्पिरिट से, आप डिवाइन से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं और उनको भी मौका मिल रहा है, उनको साइंस भी मिल रहे होंगे, उनको टाइम दिया गया है, डिवाइन उनको दे रहे हैं साइंस, और उन्हें भी डिवाइन से कनेक्ट होने की बड़ी ज़रूरत है और वो होंगे क्योंकि इसके बिना कोई चारा नहीं है। ये बड़ा ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए। एनीवेज, मुझे बड़ी खूबसूरत एनर्जी नज़र आई, बड़ा मज़ा आया मुझे इस रीडिंग में। आप लोगों की केमिस्ट्री मुझे, मैं इमेजिन कर रही हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा महसूस हो रहा है क्योंकि आजकल जो दौर चल रहा है आपको पता है बड़ा मुश्किल है, और इसमें जब आपको इस तरह की कोई एनर्जी नज़र आए या फिज़िकली आपको कुछ लोग ऐसे नज़र आएँ जो एक दूसरे के साथ चल रहे हैं, बड़ी ज़बरदस्त केमिस्ट्री हो और बड़ा ज़बरदस्त एक उनका हो मिजाज, एक दूसरे से मिलता हो और बड़ी अच्छी एक उनकी हो बॉन्डिंग, तो बड़ा अच्छा महसूस होता है। तो मुझे बिल्कुल ऐसी एक अच्छी सी वाइब इस रीडिंग से आई है। तो जो भी आप लोगों के दरमियान हुआ जिस वजह से कांटेक्ट नहीं हो रहा, बिल्कुल आपका कांटेक्ट हो जाएगा, आप लोगों ने परेशान नहीं होना है। ये एक बहुत पॉजिटिव और अच्छी रीडिंग थी। जब भी मेरी कोई ऐसी रीडिंग आती है तो मेरी हमेशा दुआ होती है साथ साथ कि आप लोगों के साथ बिल्कुल वैसा ही हो। बस आपका ये काम है कि आपने अपनी एनर्जी को बिल्कुल हाई रखना है और एक पॉजिटिव माइंडसेट रखें अपना। बहुत ज़्यादा फोकस सामने वाले इंसान पर नहीं करना होता है, पता है आप लोगों को ये सारी चीज़ें। तो ये आप लोगों की रीडिंग थी। अगर आप लोगों से कुछ रेजोनेट किया, पसंद आया, मुझे आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि एस ऑफ पेंटिकल्स चूज़ किया, ये आप लोगों की रीडिंग है।
ये मैसेज आपकी रीडिंग जो जो आगे बढ़ेगी उसमें भी हम शामिल कर लेंगे। उनकी क्या एनर्जी है आपके लव इंटरेस्ट की, उनकी तरफ से आपके लिए मैसेजेस रीडिंग के आखिर में हम निकालेंगे। उनका स्टार साइन, current energy, हर चीज़ जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले fire, earth, water, again fire, बहुत ज़्यादा फायर है यहाँ पर, एग्रेशन नज़र आ रहा है मुझे, कम्युनिकेशन भी आती हुई नज़र आ रही है। ओके, ऑल राइट, तो शुरू करते हैं जी फायर में एरीज, लियो, सैजिटेरियस तीनों, अर्थ में टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, कैंसर ले लीजिए, एक्वेरियस ले लीजिए एंड लीब्रा टू। तो ये स्टार साइंस मुझे नज़र आ रहे हैं, इनमें से कोई भी आपका या उनका है तो इट मीन्स कि ये आप ही की रीडिंग है। और रिगार्डलेस ऑफ साइंस अगर आप लोगों से रीडिंग मैच होगी तो ये बिल्कुल आप ही की रीडिंग होगी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास नाइन ऑफ वॉन्ड्स है जो कि स्ट्रगल का कार्ड है। फिर हमारे पास एट ऑफ वॉन्ड्स है जो कि कम्युनिकेशन का कार्ड है, फास्ट मूवमेंट फॉरवर्ड का कार्ड है। फिर हमारे पास आ जाता है जी द डेविल एनर्जी, परेशान नहीं होना आपने। फिर हमारे पास the chariot, quick movement forward. Then हमारे पास सेवन ऑफ वॉन्ड्स जो कि स्ट्रगल का कार्ड है, fighting against the obstacles. Then we have five of swords, again conflict का कार्ड है। फिर हमारे पास द स्टार है और फिर हमारे पास पेज ऑफ वॉन्ड्स है। तो यहाँ पर मुझे बहुत ही ज़्यादा पैशनेट, थोड़ी सी एग्रेसिव एनर्जी नज़र आ रही है। आपके पार्टनर थोड़े से एग्रेसिव हो सकते हैं। आप लोगों का बिल्कुल कॉन्टैक्ट नहीं चल रहा है और उसी पर ये रीडिंग हो रही है, लेकिन इस रीडिंग में मुझे ख़ास तौर पर नज़र आ रहा है कि आपका कुछ लोगों का लेस टू No-Contact है, थोड़ा सा कॉन्टैक्ट है और अभी मज़ीद होगा। बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन आप लोगों के लिए आ रही है क्योंकि आपके पार्टनर एक ऐसे इंसान है जो खामोश नहीं रह सकते, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है। ये खामोश नहीं होते, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हैं, ये पैशनेट भी बहुत ज़्यादा हैं, बड़े अट्रैक्टिव भी हो सकते हैं, लेकिन इनको बहुत ज़्यादा बोलते हैं ये। मुझे एक ऐसी एनर्जी नज़र आ रही है कि ये खामोश नहीं रह सकते ज़्यादा देर। ये आपसे बात ज़रूर करेंगे अगर आप लोगों का कोई कोई कॉन्टैक्ट नहीं है इस वक्त। बहुत ज़्यादा इन्होंने फ़ाइट किया है, स्ट्रगल किया है अपनी ज़िंदगी में, इस वक्त भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत से इश्यूज़ चल रहे हैं इनकी ज़िंदगी में। ये कोई ऐसे इंसान है जो बेतहाशा कॉन्फ्लिक्ट में है। मुझे लगता है हो सकता है आप लोगों की इसलिए भी लड़ाई होती हो कि जब भी आप इनसे बात करते हो या आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम अपनी बताते हो कि अब मैं यहाँ फंस गया या फंस गई, अब मैं वहाँ फंस गया या फंस गई। तो मुझे थोड़ा सा इनकी एनर्जी ऐसी नज़र आ रही है कि जब आप इनसे बात करते होंगे ये आपको बताते होंगे कि मैं आज यहाँ फंस गया या मैं आज वहाँ फंस गई, अब मेरा ये मसला हो गया, अब मेरा वो मसला हो गया, तो आपका थोड़ा सा इसलिए भी आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी में और तकलीफ़ में आप लोग रहते होंगे कि इनके तो मसले ही ख़त्म नहीं हो रहे, कमिटमेंट की तरफ कब जाएंगे या मेरा साथ कब देंगे।
तो मुझे कुछ इनकी एनर्जी इस तरह की नज़र आ रही है और आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा परेशान इस वजह से लग रहे हैं कि हो सकता है आखिरी दफ़ा भी आपका कॉन्फ्लिक्ट इस पर हुआ हो, आपकी लड़ाई इस पर हुई हो, डिसएग्रीमेंट हुआ हो कि आपके तो मसाइल ही ख़त्म नहीं होते, आप मुझसे बात मत कीजिए, आप चले जाइए मेरी ज़िंदगी से। हो सकता है कुछ लोगों ने इनको ये कह दिया हो या इन्होंने आपको ये कहा हो कि मैं कमिटमेंट नहीं दे सकता या दे सकती, तो आप चले जाइए अगर आप वेट नहीं कर सकते, अगर मेरा साथ नहीं दे सकते। तो मुझे कुछ इस किस्म का कॉन्फ्लिक्ट आर्ग्यूमेंट नज़र आ रहा है। आ, फिर द डेविल एनर्जी पे बात करते हैं, उसके नीचे है द स्टार। द स्टार आपको पता है ये बड़ा मैनिफेस्टेशन का कार्ड भी है, स्पिरिचुअल भी है। मुझे लगता है आप लोग इन्हें बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं और ये भी आपको एज ए स्टार देखते हैं। मतलब आपकी एनर्जी बड़ी खूबसूरत, बड़ी स्पिरिचुअल और बहुत ही ज़्यादा रिफ़्रेशिंग है, बड़ी बैलेंस्ड हैं आप, आपकी बॉडी बड़ी खूबसूरत होगी। यानी आप जब एक हजूम में आपको देखा जाए तो आपकी एनर्जी बड़ी एक डिफरेंट महसूस होती है। तो बहुत ज़्यादा आपको हाईली देखते हैं ये, बिल्कुल आपको एडमायर भी करते हैं आपसे। इनको प्यार है या नहीं मुझे इतना नज़र यहाँ पर नहीं आ रहा, लेकिन यस आपकी जो खूबसूरती है उसको बिल्कुल पसंद करते हैं, बिल्कुल। फिर हमारे पास the chariot, quick movement forward, बिल्कुल दोबारा आपसे बात करेंगे क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा ये खामोश हुए बगैर नहीं रह सकते, ये ज़रूर आपसे बात करेंगे। पेज ऑफ वॉन्ड्स, अट्रैक्शन है आपकी तरफ बहुत ज़्यादा इन्हें। मुझे यहाँ पर इमोशंस की कमी नज़र आ रही है जी, ये मैं इस बहुत देर से सोच रही थी कि यहाँ पर पैशन है, अट्रैक्शन है, इमोशंस ज़रा कम है और फिर यहाँ पर कमिटमेंट भी कम है। तो ये जो आप लोगों का रिलेशनशिप है ये बहुत ज़्यादा पैशन बेस्ड मुझे नज़र आ रहा है और शायद इस वजह से भी आप लोगों की तकरार हो जाती हो, लड़ाई हो जाती हो, क्योंकि आप हैं एक बहुत अपने इमोशन से अटैच इंसान। तो ये थोड़ी सी इस वक्त मुझे नज़र आ रहे हैं मैस्कुलिन एनर्जी में, चाहे लड़का है या लड़की, कुछ पैटर्न्स इनकी ज़िंदगी के ऐसे हैं जो कि एक्सेप्टेबल नहीं हैं आपके लिए, कुछ चीज़ें, कुछ टाइज ये डेविल एनर्जी के साथ। हो सकता है इनको दुनिया की चमक दमक और फेम और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा चाहिए हों और इस वजह से भी आप लोगों का एक कॉन्फ्लिक्ट हुआ हो, क्योंकि द डेविल के नीचे हमारे पास द स्टार है। हो सकता है कि लिटरली कोई स्टार बनना चाहते हों, इन्हें अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा फेम चाहिए हो, इन्हें बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए हो और आप इसके ज़रा डिफरेंट बरक्स सोचते हैं, तो इस वजह से आप लोगों का थोड़ा सा क्लैश होता हो। तो जिस तरह आपसे रेजोनेट हो आप वैसे ले लीजिएगा। तो विद डेविल एनर्जी आपको पता है कि फिर जब इन्हें फेम चाहिए होगा, इन्हें पैसा चाहिए होगा, आपको पता है कि फिर इंसान जब बहुत ज़्यादा किसी चीज़ से अट्रैक्ट हो जाता है, पागल हो जाता है किसी चीज़ के लिए, तो वो फिर कोई भी गलत रास्ता अपनाने के लिए तैयार हो जाता है। और हो सकता है कि बहुत ज़्यादा फेम लेने के लिए, बहुत ज़्यादा पैसा, ये वो सब लेने के लिए इन्होंने कुछ गलत रास्ते इख्तियार किए हों, the devil energy, you know.
तो मुझे एक ये स्टोरी लाइन नज़र आ रही है कुछ लोगों के लिए कि फेम लेने के लिए, मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए इन्होंने थोड़े स्नीकी और गलत तरीके, स्नीकी वेज, शेडोई बिजनेस शुरू कर लिया, जो कि आपको बिल्कुल पसंद नहीं। उस पर भी हो सकता है आप लोगों की लड़ाई हुई हो। With chariot and page of wands, वो बिल्कुल आपसे कम्युनिकेट करेंगे। मुझे ना यहाँ पर मसला बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन का नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जैसे मैंने आपसे कहा कि ये खामोश रहने वालों में से नहीं है, ये बात आपसे करेंगे। मुझे मसला यहाँ पर इनके पैटर्न्स का नज़र आ रहा है, जो अंदाज़ इनका ज़िंदगी गुजारने का है। अपनी ज़िंदगी में स्ट्रगल कर रहे हैं, ये कोई गलत बात नहीं है स्ट्रगल करना, इट्स कम्प्लीटली नॉर्मल। एक नॉर्मल इंसान ज़िंदगी में किसी मकाम पर जाने के लिए स्ट्रगल करता है, लेकिन व्हाट्स यहाँ पर जो प्रॉब्लम है, द प्रॉब्लम इज़ दैट कि जो तरीके ये कामयाब होने के लिए अपना रहे हैं वो डेवल एनर्जी है, वो एनर्जी ठीक नहीं है। और मेरा ख्याल है यही सबसे ज़्यादा मेजर वजह है आप लोगों के इस रिलेशनशिप में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनकी। तो मुझे बहुत ज़्यादा इस वक्त टेंशन, एंग्जाइटी, परेशानी, आ, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल में नज़र आ रहे हैं ये, और मुझे नहीं पता चल रहा अभी कि ये कितने अरसा और इस स्ट्रगल में रहेंगे और इस डेवल एनर्जी से कब बाहर आएंगे। उनकी तरफ से आपके लिए मैसेज, आई एडमायर यू। बिल्कुल ये स्टार कार्ड के साथ जा रहा है, बिल्कुल आपको एडमायर करते हैं। फिर हमारे पास है I want to come forward, exactly ये पीछे रह भी नहीं सकते, आई एम वर्किंग हार्ड। जी बिल्कुल, seven of wands and nine of wands, बिल्कुल हार्ड वर्क कर रहे हैं। लेकिन अगेन आप लोगों का सवाल यही होता होगा कि आप जो तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं आगे बढ़ने के, वो स्नीकी नहीं होने चाहिए, आप सही अंदाज में मूव फॉरवर्ड करें। इस डेवल एनर्जी के साथ फॉरवर्ड मत आइए। हो सकता है आप में से बहुत से लोगों ने कहा हो कि जब आप इस डेवल एनर्जी में से निकल आएंगे फिर आप मेरी तरफ आइएगा। ये डेवल एनर्जी कुछ भी हो सकती है, ठीक है, कोई और रिलेशनशिप, कोई भी, कोई शख्स भी हो सकता है जो उन्हें ख़राब कर रहा हो, कोई उनका दोस्त हो सकता है, उनकी फैमिली में कोई टॉक्सिक एनर्जी हो सकती है, वर्क एनवायरनमेंट में कोई ऐसा इंसान हो सकता है जो उन्हें उकसा रहा है, कोई भी ऐसी चीज़ जो उन्हें उकसा रही है गलत चीज़ें करने पर। इसका ये मतलब भी हो सकता है कि वो डिवाइन से कनेक्ट नहीं है। तो जैसे आपसे रेजोनेट हो आप इस डेवल एनर्जी को वैसे ले लीजिएगा। ये डेवल एनर्जी कोई भी ऐसी एनर्जी या चीज़ है जो उन्हें गलत कामों पर उकसा रही है, कुछ भी ऐसा गलत जो आपको पसंद नहीं, जो आपने उनसे कहा कि आपने ये नहीं करना, फिर ही आप फॉरवर्ड आइएगा। तो वो आपकी तरफ आना चाह रहे हैं, आपसे बहुत ज़्यादा कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं। बिल्कुल उन्होंने कह दिया आपसे कि I want to come forward, I am working hard, बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं, आपको एडमायर भी कर रहे हैं। पैशन है, अट्रैक्शन है, बिल्कुल आ, लेकिन मैंने आपसे कहा इमोशंस बहुत कम हैं, इमोशंस से बहुत ज़्यादा अटैच नहीं है। इनका ये होता है कि बस जल्दी जल्दी आ, कोई एक्शन, कोई चीज़ कर ली जाए, तो ये एक जल्दबाज एनर्जी है। जी, मैं ये वर्ड भी बहुत देर से सोच रही थी, जल्दबाज हैं ये बहुत ज़्यादा। ये सोचते बहुत कम हैं, बहुत कम सोचते हैं, पैशन बेस्ड होते हैं इनके सारे डिसीजंस। हो सकता है आप इनको ये भी कहते हो कि आप थोड़ा सा अपनी तबीयत में ठहराव लेकर आइए, सोच समझ के डिसीजन लिया करें, फौरी तौर पर रिएक्ट मत किया करें। हो सकता है ये भी एक प्रॉब्लम हो आप लोगों के दरमियान इनकी। तो इस किस्म की मुझे आजकल भी उनकी सारी ये एनर्जी नज़र आई, उनके मैसेजेस जो थे वो मैंने आपको बता दिए। तो ये सारा कुछ मुझे नज़र आ रहा है। No-Contact reading थी ये आज, और आपसे कांटेक्ट नहीं है लेकिन वो आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, बिल्कुल करेंगे भी, क्योंकि ये चुप रहने वालों में से नहीं है, ये बिल्कुल बात करेंगे, जल्दबाज हैं, अट्रैक्ट हैं बिल्कुल आपकी तरफ, लेकिन मुझे इमोशंस की यहाँ पर कमी नज़र आ रही है। मुझे लगता है आपने बहुत ज़्यादा प्यार किया है, दिल से कर लिया है, और यहाँ पर उतना ज़्यादा प्यार, उतनी ज़्यादा डेडिकेशन नहीं है। यहाँ पर पैशन है, बिल्कुल है, लेकिन आपको पता है कि पैशन के साथ थोड़ा सा एक्शन, थोड़ी सी स्टेबिलिटी चाहिए होती है, जो कि यहाँ पर अभी नहीं है। तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रगल भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स इनके घर में भी चल रहे हैं, इनके फैमिली इन्वायरमेंट में, इनके वर्क इन्वायरमेंट में, तो बहुत ही ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम्स में इस वक्त ये नज़र आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा। और आपके साथ बिल्कुल ये बहुत ज़्यादा बात करना चाह रहे हैं, कम्युनिकेट बहुत जल्दी करने वाले हैं आपसे। आठ दिन में हो सकता है, आठवां महीना जो कि अभी चल रहा है अगस्त, अभी भी हो सकता है, नौ दिन में भी हो सकता है, नौ महीनों में भी हो सकता है, आठ महीनों में भी हो सकता है। तो जैसे आपसे रेजोनेट करें आप वैसे ले लीजिएगा। ये आप लोगों की रीडिंग थी। अगर कुछ आपको इससे मैच होता हुआ लगा है, कुछ हेल्प मिली है आपको, तो मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और अगर आप नए थे मेरे चैनल पर तो लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ये आज की सारी रीडिंग्स थी। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैं इस तरह के और भी बहुत से अच्छे टॉपिक्स पर वीडियोस लेकर आऊँगी, और जितने भी सजेशंस आपने मुझे दिए हैं, जैसे मैंने शुरू में बताया, मैं बिल्कुल वो सब नोट डाउन कर चुकी हूँ, वन बाय वन करके मैं सारे आ, करती जाऊँगी वीडियोस जो भी आपने मुझे कहा है। जाते जाते मैं फिर आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जितने भी लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया है, मुझे सपोर्ट किया है, each one of you, I truly truly deeply appreciate. तो जाते जाते मैं आपसे फिर ये बता दूँ कि डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Instagram का लिंक भी दिया है, अगर आप चाहें तो आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। जब आप लोग सब वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर लेंगे तो मेरी कोशिश होगी कि हम रोज़ एक लव एनर्जी निकाला करें, उस पर एक छोटी सी वीडियो, या मैं कोशिश किया करूँगी कि लाइव आ जाऊँ वहाँ पर।
और बहुत जल्द मैं यूट्यूब पर भी लाइव आऊँगी और मैं बता दूँगी किस दिन मैंने आना है, तो आप लोग मुझे ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त लूँगी। I will see you in my next video. Till then love you lots, bye bye.